दिए गए एग्जाम्पल में हम इफ़ की नेस्टिंग देख सकते हैं। If if a dot length greater than zero then b equal to ten. फिर इसके अंदर एक लूप और कर, इफ़ और कर देंगे। If c is greater than ten then b equal to twenty कर देंगे। तो अगर सी ग्रेटर देन टेन होगा तब तो बी की वैल्यू ट्वेंटी हो जाएगी, और अगर सी ग्रेटर देन टेन नहीं होगा तो बी की वैल्यू टेन रह जाएगी इसमें। एल्स, एल्स स्टेटमेंट वैसे तो ऑप्शनल होता है, ओनली if से भी काम चल सकता है, बट if में तो जब कंडीशन ट्रू होती है तब कुछ काम करवाना होता है तो स्टेटमेंट से एग्जीक्यूट करवाते हैं। अगर कंडीशन फॉल्स हो उस केस में भी अपने को कुछ स्टेटमेंट से एग्जीक्यूट करवाने हो तो हम एल्स काम में लेते हैं। तो एल्स ऑप्शनल है बट डिपेंडेंट है इफ़ के ऊपर। ये एग्जीक्यूट होता है अगर इफ़ के अंदर जो टेस्ट है, स्टेटमेंट है, वो फॉल्स हो जाए तो, कंडीशन फॉल्स हो जाए। जैसे देख सकते हैं हम if condition then statements else statements and if. तो इफ़ में कंडीशन ट्रू होगी तब तो इफ़ के स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो जाएंगे, अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स वाले एग्जीक्यूट हो जाएंगे। IfElse का ब्लॉक डायग्राम हम देख सकते हैं। स्टार्ट x equal to y, अगर ट्रू है तो if statement execute हो जाएगा, अगर फॉल्स है तो एल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएंगे। एल्स if, एल्स if हम काम में लेते हैं अगर हमारे पास एक से ज़्यादा कंडीशंस हो तो। जैसे दिए गए एग्जाम्पल में देख सकते हैं, if condition, अगर कंडीशन ट्रू होगी तब तो if statement execute हो जाएंगे, अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स if में आएगा और एल्स if वाली कंडीशन को चेक करेंगे, अगर ये ट्रू है तब तो इसके स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएगा, अगर ये भी फॉल्स है तब एल्स में चला जाएगा और एल्स स्टेटमेंट। अब इसमें हम देख सकते हैं कि अगर स्टार्टिंग का जो इफ़ है उसी की अगर कंडीशन ट्रू हो गई तब if statement execute हो जाएंगे और हम इफ़ से बाहर निकल जाएंगे, एल्स if और एल्स दोनों एग्जीक्यूट नहीं होंगे। इसका हम ब्लॉक डायग्राम देख सकते हैं। स्टार्ट होगा x equal to one, अगर x equal to one है तब तो इफ़ वाले स्टेटमेंट है debug dot write line x execute हो जाएगा। अगर ये फॉल्स है तो एल्स if में जाएगा, फिर एल्स if में चेक करेगा, अगर condition x equal to one नहीं है तो फिर चेक करेंगे x equal to क्या है, अगर टू है, अगर टू है तब तो एल्स if वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा, अगर टू भी नहीं है एक्स की वैल्यू, मान लो थ्री थी तो वन भी फॉल्स टू भी फॉल्स, तो एल्स में चला जाएगा और एंड हो जाएगा।
तो एल्स इफ हम काम में लेते हैं जब मल्टीपल कंडीशंस होती है हमारे पास। सेलेक्ट केस, अब मल्टीपल कंडीशंस में IfElse भी ले सकते काम में, लेकिन कंडीशंस अगर बहुत ज़्यादा हो जाती है तो हमें बहुत बार if else if else if else लगाना पड़ेगा। इसलिए हम क्या करते हैं, सेलेक्ट केस काम में ले लेते हैं। सेलेक्ट केस का ब्लॉक डायग्राम देख सकते हैं, स्टार्ट होगा केस वन। केस वन में कंडीशन चेक करेंगे, अगर जो स्टार्ट के अंदर जो वैल्यू आई है अगर वो केस वन वाली वैल्यू है, ठीक है, ट्रू हो जाएगा तो प्रोसेस वन एग्जीक्यूट हो जाएगी। अगर केस वन वाली वैल्यू नहीं आई है तब केस टू में चलेंगे। अगर केस टू की वैल्यू है उसके बराबर है तब तो प्रोसेस टू एग्जीक्यूट हो जाएगी। अगर यहाँ भी फॉल्स है तो केस थ्री में चलेंगे। इस तरह से हम आगे से आगे चलते जाएंगे। इसका सिंटेक्स कुछ इस तरह से होता है, सेलेक्ट केस और इसमें एक्सप्रेशन टू टेस्ट ये होता है। यहाँ पर एक्सप्रेशन आएगी, उसका कुछ रिजल्ट आएगा एक्सप्रेशन का। अब जो एक्सप्रेशन का रिजल्ट निकलता है उसको चेक करेंगे, केस वैल्यू वन, अगर वैल्यू वन के बराबर रिजल्ट आया है तब तो इसको एग्जीक्यूट कर देंगे। अगर ऐसा नहीं है तो केस टू में चेक करेंगे, केस टू से भी मैच नहीं हुआ तो फिर एल्स में चलेंगे नीचे, किसी से भी case one two three four five जितने भी है, अगर किसी की वैल्यू के बराबर भी एक्सप्रेशन का रिजल्ट नहीं आया है तो लास्ट में एल्स है, एल्स वाला स्टेटमेंट हम एग्जीक्यूट करा देंगे। कंट्रोल स्ट्रक्चर्स में दूसरा जो टाइप है वो लूप्स का है। लूप क्यों यूज करते हैं? जब या एक या एक से ज़्यादा लाइंस का कोड है उसको हम रिपीटिवली एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं तब हम लूप काम में लेते हैं। तो अगर लूप की कंडीशन ट्रू है, जब तक की कंडीशन ट्रू चलेगी तब तक जो ब्लॉक है कोड का उस लूप के अंदर वो बार बार एग्जीक्यूट होता रहेगा और जैसे ही कंडीशन फॉल्स होगी वो लूप से बाहर निकल जाएगा। तो VB NET के अंदर do loop होता है, फॉर नेक्स्ट होता है, फॉर ईच नेक्स्ट होता है और वाइल होता है। सबसे पहले देखते हैं हम do loop. The do loop command repeats the execution of a block of code for a, as long as condition remains true और until it becomes true. ठीक है, इसमें दो तरीके हैं। वाइल के अंदर क्या होता है, जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक रिपीट होगा, और अनटिल में क्या है, जब तक कंडीशन ट्रू नहीं हो जाती तब तक होता रहेगा। तो वाइल में जब तक ट्रू है तब तक लूप चलेगा, और अनटिल में क्या है, जब तक फॉल्स है तब तक चलेगा, जैसे ट्रू आएगा तो बंद हो जाएगा, ये एग्जिट हो जाएगा। कोड कुछ तरह इस तरह से रहेगा, डू, अगर वाइल लगाना चाहते हैं तो वाइल, फिर कंडीशन, फिर स्टेटमेंट्स।
Exit do statements loop. अगर अनटिल लगाना है तो do until condition, do statements exit do statements loop while until condition. ये दो तरीके से हम कर सकते हैं, जैसे वाइल और do while करते थे। अब इसमें वाइल और अनटिल अगर स्टार्टिंग में आ जाते हैं तब तो पहले हम कंडीशन चेक करेंगे, बाद में नीचे के स्टेटमेंट से एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन जैसा कि यहाँ दे सकते हैं डू, तो पहले स्टेटमेंट से एग्जीक्यूट कर दिया और कंडीशन बाद में चेक कर रहे हैं। जैसे एक एग्जांपल देख लेते हैं, do number equal to number plus one, debug dot write line star loop until number equal to fifty. तो नंबर को हमने मान लो शुरू में वन से स्टार्ट किया है तो स्टार प्रिंट होता जाएगा। कब तक होगा? जब तक नंबर फिफ्टी नहीं पहुंच जाता। जैसे ही प्लस वन होते होते one two three four five forty nine तक चलेगा, फिफ्टी हो जाएगा, फिफ्टी पर भी चलेगा, पर जैसे ही अनटिल फिफ्टी आया, फिफ्टी के इक्वल हो गई वैल्यू, तो ये लूप से बाहर निकल जाएगा। इसको हम एक कोड से देख लेते हैं। Dim I N C R as integer. I N C R क्या है? एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है, और सी ओ एन डी ये एक बुलियन टाइप का वेरिएबल है। तो लूप स्टार्ट करते हैं, do while I N C R less than five hundred, फिर I N C R में इंक्रीमेंट करेंगे वन से, console dot write line I N C R की वैल्यू प्रिंट कर देंगे। फिर चेक करेंगे if I N C R equal to five hundred, then करेंगे, अगर फाइव हंड्रेड हो गया तो कंडीशन कर देंगे ट्रू, और कॉन्सोल डॉट राइट लाइन में I N C R print कर देंगे और एग्जिट do कर देंगे। जैसे ही I N C R बढ़ते बढ़ते फाइव हंड्रेड पर पहुंच जाता है, हम एग्जिट कर देंगे इस लूप के अंदर से। और लूप कब तक चलेगा? Until condition equal to true, जब तक कि कंडीशन ट्रू नहीं हो जाती है। इसका ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं। Do statements loop until condition. Do में चलेंगे, कंडीशन कोड चेक करेंगे, अगर कंडीशन ट्रू है तब तो रूप लूप है वो रिपीट होता रहेगा, और कंडीशन जैसे फॉल्स होगी ये बाहर निकल जाएगा। फिर नेक्स्ट आता है अपना for next. For next repeat करता है ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को एक specified number of times. Loop के अंदर एक इंडेक्स चलेगा, काउंटर चलेगा एक, जो बढ़ता रहेगा हमेशा।
इसका ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं फॉर नेक्स्ट का। कुछ इस तरह से सिंटेक्स रहेगा, फॉर काउंटर स्टार्ट होगा और टू कहाँ तक चलेगा, एंड तक, स्टेटमेंट से एग्जीक्यूट और next counter. Init condition check होगी, अगर कंडीशन ट्रू है तब कंडीशनल कोड एग्जीक्यूट होगा, फिर इंक्रीमेंट होगा और लूप चलता रहेगा, और जैसे ही कंडीशन फॉल्स आती है बाहर निकल जाएगा। सिंटेक्स कुछ इस तरह से रहेगा, for counter start to end, statements execute, continue करना है तो कंटिन्यू कर देंगे, स्टेटमेंट्स एग्जिट करना तो एग्जिट। अब कंटिन्यू और स्टेटमेंट एग्जिट ये दोनों लूप्स को कंट्रोल करने के लिए स्टेटमेंट्स हैं। कंटिन्यू में क्या करता है कि जहाँ पर कंटिन्यू लिखा हुआ है उसके नीचे का जो ब्लॉक है स्टेटमेंट्स का, लूप के अंदर अंदर वाला, उसको स्किप कर देता है और डायरेक्टली इंक्रीमेंट होके वापस से स्टार्ट हो जाता है लूप। लूप से बाहर नहीं निकलते हैं यहाँ कंटिन्यू में, ये याद रखना, लूप से बाहर नहीं निकलेंगे, सिर्फ कंटिन्यू के नीचे लिखे हुए स्टेटमेंट्स हैं उनको स्किप कर देंगे और डायरेक्टली नए वाले जो वैल्यू है काउंटर की उसके लिए लूप को चेक करेंगे कंडीशन। जबकि एग्जिट के अंदर क्या करते हैं, जैसे एग्जीक्यूट एग्जिट है वो एग्जीक्यूट होता है, हम लूप से बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, तो ये याद रखना है, एग्जिट में लूप से ही बाहर निकल जाते हैं, जबकि कंटिन्यू में लूप से बाहर नहीं निकलते हैं। कंटिन्यू में सिर्फ कंटिन्यू के नीचे वाले स्टेटमेंट्स है उनको हम एग्जीक्यूट नहीं करते, उनको स्किप कर देते हैं। एक एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं, जैसे हमने मॉड्यूल बनाया लूप्स नाम से, उसमें सब मेन एक वेरिएबल बनाया a, dim a as byte, byte type का एक स्मॉल ए वेरिएबल बनाया। फॉर लूप एग्जीक्यूशन, ये हमने कमेंट लिखा है सिंगल कोट में, for loop execution for a equal to ten to twenty step one. ठीक है, तो ए है जो अपना काउंटर है वो टेन से स्टार्ट होगा और टू कहाँ तक चलेगा, ट्वेंटी तक। और स्टेप वन कितने से इंक्रीमेंट हो रहा है हर बार, वन से, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन। अगर हम ज़्यादा दो से एक स्टेप कराना चाहते हैं तो प्लस टू करते रहेंगे, टेन ट्वेल्व फोर्टीन सिक्सटीन ऐसे। तो कितने भी स्टेप ले सकते हैं, वन टू थ्री कितना भी, जितने का स्टेप करेंगे। अगर फाइव का कर देंगे तो टेन के बाद में फिफ्टीन आएगा, फिर ट्वेंटी आ जाएगा सीधे। फिर अगर कंडीशन ट्रू होती है तो console dot write line value of a print हो जाएगा, next control dot read line end sub end module. Output इसे आएगा टेन इलेवन ट्वेल्व से लेके ट्वेंटी तक। उसके बाद में नेक्स्ट आता है फॉर ईच नेक्स्ट।
तो फॉर नेक्स्ट तो क्या होता है, एक काउंटर के साथ में चलता है। फॉर ईच में क्या होता है, एक एरे होता है, उसके जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके लिए हम चलाते हैं, हर एक के लिए ईच। तो प्रत्येक एलिमेंट के लिए चलाएंगे एक एरे के एलिमेंट्स के लिए। जैसे इसको एक एग्जांपल से हम समझते हैं, module loops sub main dim an array as integer. An array नाम का एक एरे बना दिया, उसमें one three five seven nine ये ओड नंबर्स हैं हमने डाल रखे हैं, पांच नंबर डाले हमने इसमें, पांच आइटम्स हो गए इसमें। Dim array item as integer, तो एरे आइटम हमने एक वेरिएबल बना लिया इंटीजर टाइप का, और एक कमेंट लिखा है displaying the values. For each loop for each loop लगाएंगे तो for each array item in an array, तो फॉर ईच एरे आइटम हो गया अपना एक वेरिएबल, इन एन एरे हो गया एरे का नाम, कंसोल डॉट राइट लाइन और ब्रैकेट के अंदर एरे आइटम जो हमने बनाया उसका नाम डाल दिया, next console dot read line. इसका आउटपुट आएगा one three five seven nine. तो हर एक एलिमेंट के लिए हम चला रहे हैं यहाँ पर। फिर आता है while loop. While loop execute करता है सीरीज ऑफ स्टेटमेंट्स को जब तक कि गिवन कंडीशन है वो ट्रू है। While condition statements continue while statements exit, तो वही है कंटिन्यू और एग्जिट। कंटिन्यू करेगा, कंटिन्यू के नीचे वाले स्टेटमेंट्स को सबको स्किप करके सीधे ही आगे वाले काउंटर के लिए लूप को चेक करेगा कंडीशन, और एग्जिट में क्या करेगा, एग्जिट लूप से ही बाहर निकल जाएगा। फ्लो डायग्राम इसका कुछ इस तरह से होगा। वाइल कंडीशन चेक करेंगे, अगर कंडीशन ट्रू है तब तो कंडीशनल कोड और वापस लूप, और अगर ये फॉल्स हो जाती है तो लूप से बाहर निकल जाएंगे। एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, मॉड्यूल बनाया लूप्स नाम से, sub main dim a as integer equal to ten, तो स्मॉल ए एक वेरिएबल बनाया इंटीजर टाइप का जिसमें वैल्यू डाली है टेन, सिंगल कोट में वाइल लूप एग्जीक्यूशन कमेंट बना दिया, while a is less than twenty, अगर ए है वो दस से बीस से छोटा है तो ए दस है छोटा है तो वैल्यू ऑफ ए प्रिंट कर देंगे, फिर a equal to a plus one कर देंगे, एंड वाइल करेंगे। तो ये एक बार काउंटर है वो हर एक बार एक एक से इंक्रीमेंट होता जाएगा और ये चलता जाएगा। तो ये लूप चलेगा टेन से लेके नाइनटीन तक, क्योंकि लेस देन ट्वेंटी किया ना, नाइनटीन तो प्रिंट कर दिया, जैसे नाइनटीन के बाद में a equal to a plus one twenty हुआ, फिर कंडीशन चेक किया तो ट्वेंटी तो ट्वेंटी से छोटा है नहीं, बराबर है, इसलिए ट्वेंटी यहाँ पर प्रिंट नहीं होगा, इसलिए नाइनटीन तक चलेगा। फिर जैसा कि हमने पहले भी एक देखा कि लूप कंट्रोल स्टेटमेंट्स है वो दो तरह के हैं। लूप कंट्रोल स्टेटमेंट्स क्या करते हैं, नॉर्मली लूप का जो एग्जीक्यूशन का तरीका होता है उसको चेंज कर देता है।
तो एग्जिट क्या करता है, टर्मिनेट कर देता है लूप को, या फिर एग्जिट को हम जब लगाते हैं सेलेक्ट केस के अंदर तो सेलेक्ट के स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कर देता है। और कंटिन्यू क्या करता है, स्कीप करता है रिमाइंडर ऑफ इट्स बॉडी को। तो एग्जिट और कंटिन्यू हम लूप्स में भी लगा सकते हैं और सेलेक्ट केस में भी लगा सकते हैं। Thank you.